आयोध्या जिन्पत की थाना केंड पुलिस वा एसोजी की टीम को एक बड़ी काम्यावी हाथ लगी है आयोध्या में खुद को लेफ्टिनेंट अफसर बता कर लोगों से धनगवाई करने वाले सक्स को आयोध्या पुलिस की टीम ने मिलेट्री इंटेलिजन्स की सूचना पर धर्दवोचा पुलिस के अत्य चड़े फरजी कैप्टर के पास से सेना की बर्दी से जुड़े कैई सामगरी बरामा दुए है मामले का खुलासा करत हुए एससपी पलास बंसल ने बताया कि कैई दिनों से इसकी सूचना मिल रही थी जिसको लेकर मिलिट्री इंटेलिजन्स वा इस थने पुलिस लगातार इसकी तलास में थी इसी क्रम में थाना कैंट वा एसो जी की सेंक्त टीम ने मुख्विर की सूचना पर त्वरित करवाई करत हुए सादत कंज बेरियर के पास आरूपी सौरफ सिंग और उप्दीगू को ग्रफतर किया है इस सूचना पे हाना कैंट की फोर्स तथा एसो जी की फोर्स इसमें लगी इसको ग्रफतरी के प्यास करने लगी आज 2 अगस्ट 2021 को इसी ग्रफतरी हुई है सादत कंज चौराय से इसको पकड़ा गया है तलाशी करने पर जो मिलिट्री की ड्रेस होती है जो यूनिफॉर्म होती है उसके कई प्रकार के इसके पास यूनिफॉर्म मिली है जो अलग जंगल व्रफेर की उनिफ़र्म होती है वो इससे बराम्ध होई है क्या आप होगया शूस होगया जो मिलिट्री के musbra automatic जो इसके पास वर्दी होती है वो सारे इससे बराम्ध किये गया है इसके पास एक ID कार्ड भी वरामत किया गया है जिसमें इसका लेटनेंट का पद दिखा करके फर्जी आई कार्ड इसने बनाया है इसके मोबाइल से हमें कई प्रकार की फोटोज मिली हैं जिसमें इसने फोटो एडिटिंग करके अपने पास हतियार दिखाये हैं और जो अन्य प्रकार की जो मलब शस्त्र हो गए या फिर अलग टाइप के जो मिलिट्री के पास एक्क्यूप्मेंट्स होने चाहिए थे वो इ इससे भैबीत हो जाएं जो भी इंफ्येंस हो जाएं उनको लगे कि यह बड़ा आदमी है यह बड़ा आदमी दिखा करके यह अपने आपका अपना इंफ्यूएंस है उससे अलग लग लड़कियों के साथ संबंद रखने की प्रयास करता है और ऐसे कई शिकायती हमारे पा काफी काम आएगा जो इसके खिलाब मुकंदमा पंजिक्रीप कर दिया गया है जो फ्रोड का मुकंदमा 419-1977 का मुकंदमा दर्च कर दिया गया है और इसके खिलाफ विदिक कारवाई की जा गया